तो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं गेहूँ के आटे और लौकी से बहुत ही चटपटा नाश्ता। मिनटों में बनके तैयार होता है और आपको ये नाश्ता बहुत ही लाजवाब लगेगा, बहुत ही टेस्टी है। तो देर किस बात की, रेसिपी को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी घिया और gehun ke aate ka nashta। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है घिया और जैसा आप देख रहे हैं घिया पतले साइज़ का और बिल्कुल नरम लीजिएगा। इस तरीके से इसे छिल लेंगे जैसे मैं छिल रही हूँ। और छिलने के बाद मैं क्या करूँगी, इसे अच्छे से धो लूँगी। पहले भी आपको धो लेना है और छिलने के बाद भी। यहाँ पे देखिए मैं इतनी घिए का यूज़ नहीं करने वाली हूँ, तो मैंने जो बचा हुआ हिस्सा है उसे एक साइड में रख दिया है, उसको सब्जी वगैरह में डाल देंगे। और अब देखिए इस तरीके से पतले पतले स्लाइस में गोल गोल हम घिया को कट कर लेंगे। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सारी घिया मैंने कट करके रख ली है। अब इसे क्या करना है, बस इसमें थोड़ा सा नमक डाल देना है और उसके ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, ताकि जब हम इस नाश्ते को खाएं तो घिए के साथ साथ इसमें बहुत ही अच्छा नमक का, मिर्च का टेस्ट भी आए। तो ये डालने के बाद मैंने सारी चीज़ों को हाथों से इस तरीके से मिला दिया है। इसे हाथों से ही मिलाइएगा, हाथों को अच्छे से वॉश करके मिला लीजिएगा। अब हम लेंगे गेहूं का आटा एक कप, जिसे बॉल में डाल देंगे और इसे डालने के बाद हम डाल रहे हैं दो चम्मच के करीब चावल का आटा। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, चावल का आटा नहीं है तो आप इसकी जगह पे महीन वाली सूजी डाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को इमाम दस्ते में कूट लिया था और उसे डाल दिया है। कूट के डालेंगे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाली है मैंने। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें थोड़ा सा नमक और यहाँ पे हमने डाला है थोड़ा सा धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, साबुत जीरा और इसके बाद हम डालेंगे ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसे डालने के बाद अब हम सारी चीज़ों को इस तरीके से अच्छे से मिला देंगे ताकि चावल का आटा, गेहूं का आटा, सारे मसाले अच्छे से मिल जाएं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मिला दिया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक बैटर बना लेंगे। एक बार ज़्यादा पानी मत डालिएगा क्योंकि गेहूं का आटा है, बहुत जल्दी इसमें लम्स बन जाते हैं। तो ये देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाऊंगी और इसे अच्छे से मिला लूँगी। आप इसमें गरम मसाला, काली मिर्च का पाउडर वगैरह डाल सकते हैं। गर्मी ज़्यादा होने की वजह से मैंने इन मसालों को नहीं डाला है, यानी गरम मसाले का यूज़ नहीं किया है। अब सारी चीज़ों को हम इस तरीके से अच्छे से मिलाएंगे। तो ये देखिए अच्छा सा एक बैटर बना लेंगे, जैसे कि चीला वगैरह का बैटर बनता है ना, बिल्कुल उसी तरीके का बैटर हमें बना लेना है। तो ये देखिए हमारा बैटर लगभग तैयार ही हो चुका है।
और जो हमने लौकी में नमक और मिर्च लगा के रखी है, उसे तभी लगाइएगा जब आपको इस रेसिपी को बनाना हो। बहुत पहले लगा देंगे तो लौकी जो है बहुत नरम हो जाएगी और ढेर सारा पानी भी छोड़ देगी। तो इसलिए जब आप इस बैटर को बनाने जा रहे हों या बना लिए हों, तभी आप इस तरीके से उसे नमक और मिर्च में अच्छे से कोट कर लीजिएगा। इसके बाद हम डालेंगे एक बड़े चम्मच से एक चम्मच गरम तेल। तेल कोई सा भी डाल दीजिएगा। गरम तेल डालने से जो नाश्ता है ना, बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो इस तरीके से गरम तेल डाल के हमने अच्छे से इसमें मिला लिया है। तो अब चलते हैं फटाफट गैस की तरफ। फ्राइंग पैन रखा है, उसमें बड़े चम्मच से एक चम्मच ऑयल डाल देंगे और इस तरीके से जो हमने घिया, मिर्च और नमक में कोट करके रखी थी, उसे इस तरीके से लगा लेंगे। अभी मैंने गैस की फ्लेम को ऑन नहीं किया है, बस ऑयल डालने के बाद इस तरीके से घिया को अच्छे से सेट कर लेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे मैं किस तरीके से सेट कर रही हूँ, उसी तरीके से आपको भी इसे सेट कर लेना है। तो ये देखिए लगभग जो घिया है ना, वो अच्छे से सारी घिया को हमने लगा दिया है, सेट कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे और उसके ऊपर से जो हमने gehun ke Aate ka बैटर बनाया था ना, उसे डाल देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने सारा बैटर डाल दिया है और इसे डालने के बाद हम ढक देंगे। ढक के तीन से चार मिनट तक हम मीडियम फ्लेम पे इसी तरीके से इसे पकने देंगे। तो तीन चार मिनट के बाद मैंने खोल के देख लिया है। तो ये देखिए ऊपर से नाश्ता सूख चुका है। बहुत ही सावधानी से इसे उठा के पलट देंगे। ये देखिए जब ये नाश्ता ऊपर से सूख जाए और नीचे से हल्का सा पक जाए, यानी अच्छे से क्रिस्पी होने तक पक जाए, तब आपको इसे पलटना है, क्योंकि अगर आप बहुत जल्दीबाजी करेंगे तो ये नाश्ता टूट जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने पलट लिया है और पलटने के बाद हमें ढकना बिल्कुल नहीं है। इसी तरीके से इसे दूसरे साइड से भी बहुत अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। और आप देख पा रहे होंगे बहुत अच्छा कलर आया है और ये नाश्ता सिक के तैयार है। तो एक तरफ तीन चार मिनट हमने सेका, दूसरे तरफ भी तीन चार मिनट सेका है। तो ये देखिए अब हमने इसे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसे हम हल्का ठंडा होने देंगे। जब ये हल्का ठंडा हो जाएगा तभी हम इसे कट करेंगे। तो ये देखिए अब ठंडा हो चुका है। मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा कटर लिया है और इस तरीके से पीसों में पिज़्ज़ा की तरह ही काट रही हूँ। आप चाहें तो इस प्रोसेस को नाइफ से भी कर सकते हैं। ये देखिए एकदम दमदार और एकदम क्रिस्पी नाश्ता बन के तैयार हुआ है। मैंने इसे टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। आप सिर्फ एक कप चाय के साथ भी खाएंगे ना तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। यहाँ पे सर्व कर लिया है इस नाश्ते को। मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी रेसिपी आपको ज़रा सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।